ओम शांति। आज 15 अक्टूबर 2024 मीठी मुरली पर आधारित ये कविता। आपस में एक मत है हम सबकी, अपने को हम आत्मा समझते, एक बाप की निरंतर याद से बाबा कहते हैं सारे भूत भाग जाते। पद्मा पदम भाग्यशाली बनने का मुख्य आधार है धारणा कहते, बाबा जो सुनाते हैं हर एक बात, जो धारण करते हैं वही बन पाते। रावण संप्रदाय वाले क्या कहते, बाबा क्या कहते जज करना है। बाबा जो नॉलेज देते हैं हमको, बस उसको ही बुद्धि में रखना है। स्वदर्शन चक्रधारी बनकर हमें पद्मा पदम भाग्यशाली है बनना, वहां न होंगे कोई भी विकार, इस ज्ञान से हमें गुणवान है बनना। ये पापों से मुक्त होने का समय, कोई पाप अभी नहीं करना है। बाबा कहते पुरानी सारी सामग्री को रुद्र यज्ञ में स्वाहा करना है। वानप्रस्थ अवस्था है अब हमारा, बाप टीचर सतगुरु हो याद, स्वीट होम जाने सतो प्रधान बनना, पावन बनना रखना है याद। ज्ञान की बातों को सुनना सुनाना स्वचिंतन ये नहीं कहलाता, सूक्ष्म कमजोरी छोटी गलतियां अपनी जान परिवर्तन जो करता। स्वयं प्रति ज्ञान को यूज करते, धारणा स्वरूप स्वचिंतन स्वचिंतक बनेंगे। करण करावन हार बाबा सदा हो याद, मैं पन में कभी नहीं आएंगे, मैं पन में कभी नहीं आएंगे। धन्यवाद। ओम शांति।